हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और अपनी दिवाली अच्छे तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। दिवाली को एंजॉय करने के साथ साथ मैं आपको पता है कि आपका एग्जाम भी दिसंबर माह में शुरू हो जाएगा, इसीलिए हमें थोड़ा बहुत पढ़ना भी बहुत ही ज़रूरी है। तो आज की जो हमारी क्लास है ये आपको हिंदी पेडागोजी क्लास मिलने वाली है। इसमें हम लोग अपने ऑनलाइन आए हुए क्वेश्चनों को करने वाले हैं जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 2021 और 22 में पूछे गए थे। वहाँ से हमने आपका एक पेपर के 15 क्वेश्चन इसमें लिए हैं। तो लगातार सेशन में बने रहिएगा। एक बार सभी लोग सेशन को शेयर करिए अपने साथियों मित्रों के पास में। उसके बाद में हम लोग अपनी आज की क्लास को शुरू करते हैं। आपको पता ही है कि आपके एग्जाम में 30 क्वेश्चन आते हैं हिंदी के, जिसमें से 15 तो पेडागोजी के आपको देखने को मिलने वाले हैं और जो आपके 15 क्वेश्चन शेष बचते हैं वो आपको गद्य और पद्य से संबंधित मिलते हैं देखने को। तो हम लोग लगातार अपनी क्लासें चला रहे हैं, वो गद्य पद्य की हो चाहे हिंदी पेडागोजी की हो। तो आप लोगों को हमारे इस चैनल के साथ में लगातार जुड़े रहना है और साथ साथ ही तैयारी भी अच्छी तरीके से करते रहना है। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। देखिए आपके सामने पहला क्वेश्चन लिखा है कि एक भाषा शिक्षिका अपनी कक्षा की शुरुआत सामान्यतः कुछ निश्चित परिस्थितियां देकर कुछ प्रश्न प्रस्तुत कर अपने अनुभव साझा कर आदि द्वारा करती है, इसे कहा जाता है। कोई एक शिक्षिका है, भाषा की शिक्षिका है, वो अपने अपने क्लास में जाती है तो क्लास को शुरू करने से पहले, चैप्टर को शुरू करने से पहले एक भूमिका बनाती है, एक प्रस्तावना बनाती है। तो आपको यह बताना है कि वो जो भूमिका और प्रस्तावना जब वो शिक्षिका बनाती है तो उसमें अपने अनुभवों को प्रस्तुत करती है, तो इसको क्या कहा जाता है? पठन पूर्व के कार्य, पठन के दौरान के कार्य, निरंतर चलने वाले कार्य या फिर पठन पश्चात के कार्य। तो सभी लोग आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर 1 का। 15 क्वेश्चन करने वाले हैं। अपने पास में कॉपी और पेन रखिएगा, 1 से लेकर के 15 तक के नंबर लिखिएगा और अंत में आप लोग बताइएगा कमेंट बॉक्स में आपके कितने क्वेश्चन सही निकले आज की इस क्लास से। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, 2 से 3 बार आपके ऑनलाइन एग्जाम में यही क्वेश्चन रिपीट हुआ है। तो सभी लोग आंसर करेंगे इस क्वेश्चन का। एक भाषा शिक्षिका अपनी कक्षा की शुरुआत सामान्यतः कुछ निश्चित परिस्थितियां देकर कुछ प्रश्न प्रस्तुत कर अपने अनुभव साझा कर आदि द्वारा कर रही है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? चलिए सभी ऑप्शन देखते हैं। पहला लिखा है पठन पूर्व के कार्य। पठन पूर्व का मतलब हो गया कि पढ़ाई शुरू करने से पहले ही शिक्षिका ने अपने अनुभव साझा किए, ऐसे एग्जाम्पल दिए बच्चों को, जो वो पाठ शुरू करने वाले थे उससे संबंधित उसने एग्जाम्पल बच्चों को पाठ शुरू करने से पहले ही दे दिए। ये हो सकता है। लेकिन ऑप्शन नंबर बी देखते हैं, लिखा है पठन के दौरान के कार्य। तो पठन अभी तक उसने शुरू ही नहीं किया, उसके दौरान यानी उसके बीच में ऐसा कोई कार्य उसने नहीं किया, जब शुरू नहीं किया। आगे लिखा है निरंतर चलने वाले कार्य। क्या वो निरंतर ये बताती रहेगी, पाठ को शुरू नहीं करेगी? तो ऐसा कुछ नहीं है। उसने एक प्रस्तावना बनाई है पाठ को शुरू करने से पहले, इसके बाद में शिक्षिका अपना लेसन भी पढ़ाएगी और पाठ भी प्रस्तुत करेगी बच्चों के सामने। अंतिम क्वेश्चन लिखा है पठन पश्चात के कार्य। तो पठन शुरू ही नहीं हुआ है, पश्चात मीन्स होता है बाद का कार्य, तो बाद का कार्य नहीं हो रहा, ये हो रहा है पठन के पूर्व, यानी पठन पढ़ाई शुरू कराने से पहले के जो कार्य है वो शिक्षिका कर रही है। ऑप्शन नंबर ए जिन लोगों ने किया था वो बिल्कुल सही है। जिन लोगों ने भी ऑप्शन नंबर 1 कर लिया था सही आंसर है, सबको एक नंबर यहाँ पे मिल जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 2 सभी लोग आंसर करेंगे एक बार। लिखा है प्राथमिक स्तर पर पठन योग्यता का आकलन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सबसे अधिक उपयुक्त है। आपको यहाँ पे सबसे अधिक उपयुक्त विकल्प निकालना है। प्राथमिक स्तर यानी क्लास 1 से लेकर के 5 तक का स्तर आपको बताना है। योग्यता का आकलन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सबसे उपयुक्त है। ऑप्शन देखिए लिखा है यहाँ पर वर्णमाला की पहचान करना। क्या वर्णमाला की पहचान करना प्राथमिक स्तर पर सबसे उपयुक्त ऑप्शन हो जाएगा या फिर नहीं हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन लिखा है विराम चिन्हों का ज्ञान, कहाँ पर कामा लगना है, कहाँ पर इन्वर्टेड कामा लगना है, कहाँ पर ऊर्ध्व चिन्ह लगना है, कहाँ पर पूर्ण विराम लगना है। अगर आपको इनका ज्ञान हो गया तो प्राथमिक स्तर पर क्या आपका सबसे उपयुक्त ऑप्शन यही है। तीसरा लिखा है पाठ को समझना, पठन में प्रवाह, यानी कि जब आप कोई चीज़ पढ़ रहे हैं उसको एक प्रवाह के साथ पढ़ते हुए चले जा रहे हैं, ये जरूरी है, या फिर पाठ को समझना जरूरी है। विराम चिन्हों का ज्ञान होना जरूरी है या फिर वर्णमाला की पहचान होना जरूरी है। कौन सा शब्द का है, कौन सा खा है, कौन सा गा है, कौन सा आ है, कौन सा ई है, ये बहुत ज़रूरी है, या फिर इनमें से क्या ज़रूरी है आपको ये बताना है। तो आंसर करिए क्वेश्चन नंबर 2 का। उम्मीद है सभी लोगों ने आंसर कर लिया होगा। कई सारे लोगों ने इसका ऑप्शन नंबर ए किया होगा। क्या किया होगा? वर्णमाला की पहचान करना, लेकिन ऑप्शन नंबर ए आपका गलत है। वर्णमाला की पहचान मात्र कर लेने से क्या पठन योग्यता का आकलन आप कर सकते हैं कि बच्चा कितना पढ़ने में सही है, कितना नहीं सही है? तो ऑप्शन नंबर ए आपका गलत हो जाएगा। विराम चिन्हों का प्रयोग करने से इससे भी आप उसका आकलन नहीं कर सकते हैं। आपको अगर किसी बच्चे का योग्यता का आकलन करना ही है तो आपको ये देखना पड़ेगा कि बच्चा जो हम पाठ पढ़ा रहे हैं वो कितना समझ पा रहा है, कितनी गहराई तक समझ पा रहा है, क्या नहीं समझ पा रहा है, तभी आप उसका आकलन कर सकते हैं। यानी ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है क्वेश्चन नंबर 2 का। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर सी किया था क्वेश्चन नंबर 2 के लिए, उनका सबका बिल्कुल सही हो जाएगा। ये क्वेश्चन भर भर के पूछा गया है, हर बार शिफ्ट में पूछा गया है, तो इसको आप लोग स्क्रीनशॉट अपने पास में रख सकते हैं लेकर के। बहुत बार क्वेश्चन छपा है आपके एग्जाम में। सभी लोग इसको पढ़िए और आंसर करिए एक बार ऑप्शन नंबर 3 का। लिखा है संप्रेषणीय भाषा शिक्षण में प्रमुख रूप से ध्यान दिया जाता है। आपको बताना है कि संप्रेषणीय भाषा शिक्षण में प्रमुख रूप से किस पर ध्यान दिया जाता है या फिर किसमें ध्यान दिया जाता है। पहला ऑप्शन लिखा है शिक्षार्थियों को सहज वक्ता के रूप में बोलने के लिए प्रोत्साहित करने पर। दूसरा ऑप्शन आपका लिखा है लक्ष्य भाषा के रूप पर केंद्रित होने पर। तीसरा ऑप्शन लिखा है शिक्षार्थियों को संप्रेषणीय दक्षता प्रदान करने पर। जबकि चौथा ऑप्शन आपका लिखा है अभ्यास एवं प्रयोग द्वारा उच्चारण पर। तो आंसर करिए क्वेश्चन नंबर 3 का। हो सकता है कि थोड़ा आपको हार्ड लगे क्वेश्चन, लेकिन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सभी लोग आंसर करेंगे एक बार इसका। संप्रेषणीय भाषा शिक्षण में प्रमुख रूप से ध्यान दिया जाता है, किस पर ध्यान दिया जाता है? पहला ऑप्शन आपका हो सकता है शिक्षार्थियों को सहज वक्ता के रूप में बोलने के लिए प्रोत्साहित करना। आपके क्लास के जो बच्चे हैं आप उनको क्या कर रहे हैं, एक सहज रूप में बोलने के लिए, जब भी वो खड़ा होता है बालक तो एक सहज रूप में बोलते हुए चला जाता है, जो उसको सुनाना होता है, पढ़ना होता है, कहीं पर भी रुकता नहीं है। तो ये आंसर आपका हो सकता है। लेकिन दूसरा देखिए लिखा है लक्ष्य भाषा के रूप पर केंद्रित होने पर। लक्ष्य अगर सिर्फ भाषा के ऊपर ही आप उसका लक्ष्य केंद्रित कर रहे हैं किसी भी बालक का, तो ये आपका गलत हो जाएगा, ये नहीं होने वाला है सही। तीसरा लिखा है शिक्षार्थियों को संप्रेषणीय दक्षता प्रदान करने पर। संप्रेषणीय दक्षता अगर आप उनको दे देंगे तो आपको क्या करने की जरूरत नहीं है, पहला वाला ऑप्शन करने की जरूरत नहीं है कि बच्चा सहज वक्ता बने। बच्चे के अंदर ये सारी चीज़ें अपने आप ही आ जाएंगी। जब कोई बच्चा संप्रेषणीय दक्षता प्रदान कर लेगा तो उसके अंदर अच्छा वक्ता बनने की, बोलने की, अपने क्लास वर्क करा रहे हैं, होमवर्क करा रहे हैं, वो सभी चीज़ करने की दक्षता उसके अंदर स्वयं आ जाएगी। इसीलिए ऑप्शन नंबर ए जो है आपका सी के अंदर ही समाहित हो जाएगा। इसीलिए इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी जिन लोगों ने कर लिया था उनका सबका बिल्कुल सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? संप्रेषणीय भाषा शिक्षण में प्रमुख रूप से ध्यान दिया जाता है शिक्षार्थियों को संप्रेषणीय दक्षता प्रदान करने पर। तो जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर सी कर लिया है उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो जैसा कि आपको पता है कि इस समय दिवाली ऑफर यानी कि दिवाली सेल चल रही है हमारे Masters adda the Learning App के ऊपर। तो जिन लोगों को भी अच्छे नंबरों से पास होना है, किताब से भी कम कीमत पर पास होना है, क्योंकि जब हम लोग पढ़ रहे थे तो हम लोग अपनी सब्जेक्ट की बुक खरीदते थे तो 270 रुपये, 300 रुपये, 250 रुपये, इससे कम की कोई भी पुस्तक नहीं है, अभी भी नहीं है। लेकिन जो हमारे नोट्स हैं ये आपको 100-100 रुपये में उपलब्ध हैं। और नोट्स जो है किताब से काफ़ी बनाए गए हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको ये नहीं छांटना है कि हमें क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है, क्योंकि चीज़ें नोट्स में रखी गई हैं जो लगातार निरंतर रूप से आपके एग्जाम में पूछी जा रही हैं, उन्हीं को लेकर के समाहित किया गया है नोट्स में। तो जिन लोगों ने नोट्स ले लिया है उन लोगों ने बहुत ही अच्छा कार्य कर लिया है, क्योंकि टाइम बहुत ही कम बचा है। अब अगर आप किताब से पढ़ रहे हैं तो आपको फिर से नोट्स बनाने पड़ेंगे वहाँ से मटेरियल निकाल निकाल के, लेकिन अब आपके पास इतना समय नहीं है। अब आपको जितना भी समय बचा है नोट्स को रिवाइज कीजिए, फटाफट उनको याद कर लीजिए और अपनी प्रैक्टिस यूट्यूब पर जारी रखिएगा। बस आपको ये करना है अब। और जो आपका टॉपिक वीक है उसको आप यूट्यूब से देखिए और अपना टॉपिक मजबूत कर लीजिए और अपनी प्रैक्टिस जारी रखिए। निरंतर अभ्यास से क्या होता है, एक अच्छी सफलता आपको ज़रूर प्राप्त होगी। तो जिन लोगों को इस ऑफर का लाभ उठाना है वो लोग नोट्स बाय कर सकते हैं। CDP के, हिंदी के, SST के और EVS के नोट्स आपको इस समय उपलब्ध हैं 100-100 रुपये में। तो चलिए देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। इस समय आपको ये 100 रुपये ऑफ में भी मिल जाएंगे। अगर आप कोई 3 नोट्स या फिर इससे ज़्यादा नोट्स बाय करते हैं तो आपके 100 रुपये जो हैं वो कम कर दिए जाएंगे। तो फिर नोट्स की कीमत आपकी बचेगी 75 रुपया, यानी कि किताब से भी बहुत कम कीमत पर, आधे से भी कम कीमत पर आपको नोट्स यहाँ पर उपलब्ध हो रहे हैं। तो जिनको भी खरीदना है वो लोग तुरंत नोट्स खरीदिएगा। Masters adda the Learning App के ऊपर जाइएगा, वहाँ पर आपको ये नोट्स मिल जाएंगे। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 4। लिखा है कि वह विधि जो शारीरिक क्रिया एवं भाषा के समन्वय पर आधारित है उसे डॉट डॉट कहते हैं। सभी लोग आंसर करिए क्वेश्चन नंबर 4 का एक बार। वह विधि जो शारीरिक क्रिया एवं भाषा के समन्वय पर आधारित है उसे डॉट डॉट कहते हैं।
पहला ऑप्शन आपका लिखा है कार्य आधारित भाषा अधिगम, दूसरा ऑप्शन लिखा है पूर्ण शारीरिक प्रतिक्रिया, तीसरा ऑप्शन आपका लिखा है सहयोगात्मक यानी कि सहकारी भाषा अधिगम, और आपका ऑप्शन नंबर 4 लिखा है संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण। तो सभी लोग बताएंगे क्या सही आंसर हो जाएगा। वह विधि जो शारीरिक क्रिया एवं भाषा के समन्वय पर आधारित है उसे क्या कहेंगे? उसे कहेंगे पूर्ण शारीरिक प्रतिक्रिया। क्या कहेंगे? पूर्ण शारीरिक प्रतिक्रिया। यानी ऑप्शन नंबर बी जिन लोगों ने किया था क्वेश्चन नंबर 4 के लिए, उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्या कार्य आधारित भाषा अधिगम यहाँ पर हो जाएगा? आपको लग रहा था या फिर नहीं लग रहा था? आप लोग आंसर करिएगा। ऑप्शन नंबर बी फिलहाल इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही है। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर बी किया है उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 4 के लिए। ये हमारी क्लास चल रही है आपकी ऑनलाइन एग्जाम 2021 और 22 में पूछे गए हिंदी पेडागोजी के प्रश्नों की। तो लगातार सेशन में जुड़े रहिएगा। सेशन अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। पहली बार आज चैनल से जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, क्योंकि CTET से संबंधित बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन क्लासें आप लोगों के लिए लाने वाले हैं। तो अगर आपको भी एक बार में CTET क्रैक करना है तो आपको हमारे साथ जुड़ना पड़ेगा, शिक्षक बनना है तो जुड़ना पड़ेगा। तो चलिए इस क्वेश्चन का आंसर करिए सभी लोग। लिखा है बुनियादी साक्षरता एवं संख्या ज्ञान की पूर्व अपेक्षित शर्तें क्या हैं? बुनियादी साक्षरता एवं संख्या ज्ञान की पूर्व अपेक्षित शर्तें क्या हैं? बहुत ही शानदार क्वेश्चन था, कई सारे बच्चे नहीं कर पाए थे इस क्वेश्चन को, लेकिन आप कर जाएंगे उम्मीद है, क्योंकि आप पढ़ने वाले बालकों में हैं। सभी लोग आंसर करिए एक बार। बुनियादी साक्षरता एवं संख्या ज्ञान की पूर्व अपेक्षित शर्तें क्या हैं? पहला ऑप्शन लिखा है सुनना, बोलना एवं अंक गणित। क्या यहाँ पर अंक गणित होना सही है? नहीं है, इसीलिए हम ऑप्शन नंबर ए को काट देंगे। दूसरा ऑप्शन लिखा है पढ़ना लिखना एवं अंकों के साथ मूल संक्रियाएं। पढ़ना लिखना एवं अंकों के साथ मूल संक्रियाएं, ये आपका हो सकता है, लेकिन देखते हैं इसके आगे के ऑप्शन भी। ऑप्शन नंबर सी लिखा है लिखना, पढ़ना एवं पर्यावरण अध्ययन करना। तो आपका पर्यावरण अध्ययन यहाँ पे नहीं होगा, काट देंगे। ऑप्शन नंबर डी लिखा है पढ़ना लिखना एवं अंकों के साथ खेलना। तो अंकों के साथ आपको खेलना नहीं था, क्या करना था? अंकों के साथ मूल संक्रियाएं करनी थी। यानी ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही है। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर बी कर लिया था उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बुनियादी साक्षरता एवं संख्या ज्ञान की पूर्व अपेक्षित शर्तें जो हैं वो क्या हैं? पढ़ना, लिखना एवं अंकों के साथ मूल संक्रियाएं करना। तो जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर बी किया है इस क्वेश्चन के लिए, उन सबको बिल्कुल नंबर यहाँ पर मिल जाएगा और उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6। एक बार पढ़िए और आंसर कीजिए सभी लोग। लिखा है देखिए, शिक्षार्थियों को व्याकरण सीखने में सहायता करने के लिए हमारे द्वारा डिजाइन किए गए कार्य से संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सबसे अधिक उपयुक्त है? आपको बताना है यहाँ पे सबसे अधिक उपयुक्त विकल्प। क्वेश्चन एक बार और आप लोग पढ़ सकते हैं। लिखा है शिक्षार्थियों को व्याकरण सीखने में सहायता करने के लिए हमारे द्वारा डिजाइन किए गए कार्य के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सबसे ज़्यादा उपयुक्त है?
पहला ऑप्शन लिखा है कि वह कार्य अर्थपूर्ण होना चाहिए। जो भी विद्यार्थी कार्य कर रहा है वो कैसा होना चाहिए, उसमें कोई ना कोई अर्थ होना चाहिए उस कार्य को करने का। दूसरा ऑप्शन आपका लिखा है कि वह सबसे अधिक जानकारी देने वाला होना चाहिए। जो भी हम कार्य बच्चों को करवा रहे हैं व्याकरण से संबंधित, वह कार्य ऐसा होना चाहिए कि सबसे ज़्यादा जानकारी देने वाला कार्य हो। पढ़ाई जो है, जो आपका विकल्प है, सबसे अधिक उपयुक्त माना जाएगा। जबकि ऑप्शन नंबर अगला देखते हैं, लिखा है कि वह कार्य अध्यापक के दृष्टिकोण से उद्देश्यपूर्ण होना चाहिए। तो अध्यापक का दृष्टिकोण यहाँ पे हमको नहीं लागू करना है, क्योंकि हम शिक्षार्थियों के लिए जो भी कुछ कर रहे हैं, बालकों के लिए यहाँ पे कर रहे हैं, अध्यापक के लिए नहीं कर रहे हैं। ऑप्शन नंबर डी लिखा है इसका कोई सामाजिक उपयोग नहीं होना चाहिए, तो यह भी आपका गलत हो गया, ये निगेटिव आंसर आ गया, नहीं होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर 1 और 2 बचा आपके पास। तो देखिए एक बार सभी लोग बताइए सही आंसर यहाँ पे क्या रहने वाला है। शिक्षार्थियों को व्याकरण सीखने में सहायता करने के लिए हमारे द्वारा डिजाइन किए गए कार्य के संबंध में निम्नलिखित में से जो सबसे अच्छा विकल्प है वह है ऑप्शन नंबर ए, वह कार्य अर्थपूर्ण होना चाहिए। जो विद्यार्थियों को हम करवा रहे हैं, व्याकरण सिखा रहे हैं, वो कैसा होना चाहिए, कोई ना कोई अर्थ होना चाहिए इसको सीखने का। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर ए किया है उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 7 पे। अगर आप लोग ये सोच रहे हैं कि ऑप्शन नंबर बी क्यों नहीं हुआ है, वह सबसे अधिक जानकारी देने वाला होना चाहिए, अर्थ देने वाला होगा, जिस कार्य को करने का कोई महत्व होगा, कोई अर्थ होगा, तो वहाँ पे जानकारी भी स्वतः मिल जाएगी। कहने का मतलब है कि option number B option number A के अंदर पहले से ही विद्यमान है, इसीलिए ऑप्शन नंबर ए जो है वो अधिक उपयुक्त है ऑप्शन नंबर बी से। तो ऑप्शन नंबर ए जिन लोगों ने किया उनका सबका बिल्कुल सही माना जाएगा। क्वेश्चन नंबर 7 सभी लोग पढ़िए और आंसर करिएगा एक बार। लिखा है व्याकरण अनुवाद विधि में नहीं है, क्या नहीं आपको ये बताना है। सभी लोग आंसर करिए एक बार। व्याकरण अनुवाद विधि में नहीं है। पहला ऑप्शन लिखा है आपका मातृभाषा द्वारा सीखने को बढ़ावा देना। दूसरा ऑप्शन आपका लिखा है व्याकरण को महत्व देना। तीसरा ऑप्शन आपका लिखा है विद्यार्थी के संप्रेषण कौशल का संवर्धन करना। जबकि चौथा ऑप्शन आपका लिखा है विद्यार्थी को भाषा के धारा प्रवाह प्रयोग करने योग्य बनाना। तो व्याकरण अनुवाद विधि में इनमें से क्या नहीं आपको ये बताना है। ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो कि व्याकरण के अनुवाद विधि में शामिल नहीं है? सभी लोग आंसर करिए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन भी कह सकते हैं और आप लोग आंसर कर ले जाएंगे। उम्मीद तो यही है कि सभी लोग आंसर कर लेंगे। देखिए पहला ऑप्शन लिखा है मातृभाषा द्वारा सीखने को बढ़ावा देना। तो व्याकरण हो या फिर कोई भाषा हो, सभी का उद्देश्य यही होता है कि उसकी मातृभाषा के साथ जोड़ करके उसको आगे बढ़ाया जाए। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे नहीं पूछा गया हमसे, नहीं तो ये होगा नहीं। दूसरा ऑप्शन आपका लिखा है व्याकरण को महत्व देना, बिल्कुल सही बात है। अगर आप व्याकरण पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं तो आपको महत्व देना ही पड़ेगा, तो ये भी नहीं होने वाला है। ऑप्शन नंबर सी लिखा है विद्यार्थी के संप्रेषण कौशल का संवर्धन करना।
विद्यार्थी के संप्रेषण कौशल का संवर्धन करना ये व्याकरण के अनुवाद विधि में शामिल नहीं है, इसीलिए ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर सी कर लिया है उनका बिल्कुल सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 7 के लिए। उम्मीद है आप लोगों ने इसका आंसर पहले ही कर लिया होगा। आप लोग अपनी कॉपी के ऊपर जरूर नोट कर रहे होंगे कि आपके कितने क्वेश्चन 7 में से अब तक सही निकले हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8। ये क्वेश्चन सभी का होने वाला है गलत, हम पहले बता दे रहे हैं, सभी लोग पढ़िए और आंसर करिए, आंसर आपका गलत ही आने वाला है। तो सभी लोग एक बार पढ़ेंगे और आंसर करिए। देखिए लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है, आपको बताना है कौन सा सत्य नहीं है। तो चलिए आंसर करिए एक बार सभी लोग, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है आपको ये बताना है। लिखा है भाषा की कक्षा के लिए एक अच्छी पाठ्य सामग्री सांस्कृतिक रूप से बोझिल हो। कहने का मतलब है कि यहाँ पे यह लिखा है कि इनमें से ऐसे कौन से ऑप्शन है जो सही नहीं है, यानी कि बच्चे के लिए देखा जाए तो गलत साबित हो जाएंगे। तो पहला आपका लिखा है सांस्कृतिक रूप से बोझिल हो, यानी ऐसी सामग्री होनी चाहिए, पाठ्य पुस्तक ऐसी होनी चाहिए जिसमें हमारी सांस्कृतिक से संबंधित कोई भी चीज़ ना दी गई हो। तो यही ऑप्शन देखा जाए तो बिल्कुल सही हो जाएगा। लेकिन दूसरा भी आप लोग पढ़ सकते हैं, लिखा है कि एक अच्छी पाठ्य विषय वस्तु में सभी व्याकरणिक संरचनाएं शामिल होनी चाहिए। कहने का मतलब है कि कोई पाठ्य पुस्तक तभी अच्छी हो सकती है जब उसके अंदर सारी की सारी व्याकरणिक संरचनाएं शामिल हों। तीसरा ऑप्शन लिखा है भाषा की कक्षा के लिए एक अच्छी पाठ्य सामग्री विद्यार्थियों के लिए प्रासंगिक और रुचिकर हो। जो आपका ऑप्शन नंबर डी लिखा है एक अच्छी पाठ्य सामग्री वह है जो अच्छी खासी लंबी हो। एक अच्छी पाठ्य सामग्री वह है जो अच्छी खासी लंबी हो। कहने का मतलब है कि अगर कोई बुक थोड़े पेज में मतलब कि समाहित कर दी गई है तो वो अच्छी नहीं मानी जाएगी, जब तक कि वो 500 पेजों की बुक ना हो तब तक वो अच्छी पाठ्य सामग्री नहीं हो सकती है। तो ऑप्शन नंबर आपका डी वाला भी गलत लग रहा है, ए वाला भी गलत लग रहा है, और आपका ऑप्शन नंबर बी देखिए, एक अच्छे पाठ्य विषय वस्तु में सभी व्याकरणिक संरचनाएं शामिल होनी चाहिए, ये भी गलत लग रहा है। तो आपको इसमें से एक ही गलत निकालना था क्वेश्चन नंबर 8 में से कौन सा सत्य नहीं है। तो अब इसमें देखिए ए, बी और डी ये तीनों के तीनों ही जो हैं ये सत्य नहीं है। तो इस क्वेश्चन के जो है तीन आंसर निकलेंगे, ऑप्शन नंबर ए, बी और डी। ये तीनों के तीनों ही ऑप्शन नंबर ए, बी और डी आपके CTET के द्वारा सही माने गए हैं एनसीईआरटी के द्वारा। इन तीनों में से अगर आपने एक भी आंसर दिया था जब आपका एग्जाम हुआ था ऑनलाइन वाला, तो आपका एक नंबर दिया गया था, सभी लोगों को एक नंबर दिया गया था। ए बी डी में से जिसने भी कोई भी एक ऑप्शन अपना सेलेक्ट किया था, क्योंकि तीनों के तीनों नहीं है इसमें, और यहाँ पे पूछा भी गया है सत्य नहीं है, तो option number A, B, D ये तीनों के तीनों गलत थे यहाँ पे। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर, उम्मीद है आप लोगों के समझ में आ गया होगा।
क्वेश्चन नंबर 9 सभी लोग पढ़िए और आंसर कीजिए। लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पठन पूर्व गतिविधि के लिए सहायक है। पठन पूर्व गतिविधि यानी कि पढ़ाई शुरू करने से पहले की गतिविधि के लिए सहायक है। लिखा है पाठ्य सामग्री का अनुवाद करना। पाठ्य सामग्री का अनुवाद पहले ही कर देंगे, जब आप पढ़ाने के लिए गए हैं तो आपने लेसन को पढ़ाया तक नहीं है लेकिन आपने अनुवाद कर दिया, तो ये संभव है क्या? ये संभव नहीं है। ऑप्शन नंबर ए आप काट सकते थे देखते ही। दूसरा लिखा है अनुमान लगाने का कार्य। हाँ, हम अनुमान लगा सकते हैं कि अगर हम मैथ्स पढ़ाने गए हैं, आज हमको बच्चों को गुणनफल सिखाना है, तो हमको ये अनुमान है कि अगर बच्चों को टेबल याद होगा तभी वो गुणनफल सीख सकते हैं। तो हम एक तरीके से अनुमान जरूर लगा सकते हैं अपने पठन पूर्व गतिविधि में। ऑप्शन नंबर सी लिखा है शिक्षार्थियों को पाठ्य सामग्री का सारांशीकरण करने के लिए कहना। अभी तक हमने पाठ अपना पढ़ाया नहीं है लेकिन हमने बच्चों से कह दिया कि आप इस पाठ का सारांश लिख दीजिए, तो ये भी आप नहीं कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी लिखा है व्याकरणिक संरचनाओं का शिक्षण। तो व्याकरणिक संरचनाओं का शिक्षण आपने अभी तक पाठ पढ़ाया नहीं है तो कैसे दे सकते हैं बच्चों को। Option number A C D आपके गलत हैं, जो कि ऑप्शन नंबर बी आपका है बिल्कुल सही है। किसी भी पाठ को पढ़ाने से पहले एक मोटा मोटा अनुमान हम हर एक पाठ को पढ़ाने से पहले लगा सकते हैं कि हमको इसमें क्या पढ़ाना है, क्या बताना है और क्या समझाना है। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर बी किया था क्वेश्चन नंबर 9 के लिए उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 10 देखिए सभी लोग इसको पढ़िए और आंसर कीजिए क्या लिखा है। लिखा है किसी पाठ्य सामग्री में अंतर्निहित क्रियाओं और विचारों के पात्र या दर्शक के रूप में स्वयं को रखकर लिखने संबंधी कार्य डॉट डॉट अंतर्गत आते हैं। तो आंसर करिए क्या सही है इसमें। किसी भी पाठ्य सामग्री में अंतर्निहित क्रियाओं और विचारों के पात्र या दर्शक के रूप में स्वयं को रखकर लिखने संबंधी कार्य डॉट डॉट अंतर्गत आते हैं। सभी लोग बताएंगे क्या इसका सही आंसर होने वाला है। एक एक्स्ट्रापोलेटिव यानी किसी के स्थान पर स्वयं को रखना। दूसरा ऑप्शन लिखा है बोधात्मक प्रश्न। तीसरा ऑप्शन लिखा है पाठ विश्लेषण, जबकि चौथा ऑप्शन आपका लिखा है भाषा विश्लेषण। तो इस क्वेश्चन का आंसर यहीं पे निकल के आ गया। जिन लोगों ने जरा सा दिमाग लगाया होगा किसी के स्थान पर स्वयं को रखना, उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा एक एक्स्ट्रापोलेटिव। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर ए किया था उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 10 के लिए। डायरेक्ट आंसर निकल के आ रहा था और एग्जाम में भी आप लोगों ने बहुत ही आराम से इसका आंसर कर लिया था। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 11 लिखा है भाषा कक्षा में काव्य। भाषा की कक्षा में काव्य क्या है आपको ये बताना है। वैसे ही पढ़ना जैसे गद्य पढ़ा जाता है। क्या गद्य और पद्य सेम पढ़ा जाता है? कविता को गा करके पढ़ा जाता है, जबकि जो आपका गद्य होता है उसको बोल के जैसे हम लोग इस समय अपनी क्लास कर रहे हैं ऐसे पढ़ा जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका नहीं होगा। ऑप्शन नंबर बी लिखा है कवि का विस्तार से परिचय देने के बाद ही पढ़ाया जाना चाहिए। अगर आपको कोई पद्य खंड पढ़ाना है, मान लीजिए 4 लाइन पढ़ानी है बच्चों को, उससे पहले आप 100 लाइन का एक बहुत लंबा चौड़ा कवि के बारे में आप उनको परिचय देंगे, उसके बाद में आप उनको 4 लाइनें पढ़ाएंगे। तो हम ये भी नहीं कह सकते हैं कि कवि का विस्तार से परिचय देने के बाद ही हम उसको पढ़ा सकते हैं काव्य को। ऑप्शन नंबर सी लिखा है समझने, सराहना करने और आनंद के लिए है।
ये बात बिल्कुल सही है कि जो काव्य होते हैं वो किसके लिए होते हैं, काव्य को हमें समझना चाहिए, उनसे आनंद लेना चाहिए और सराहना करनी चाहिए कि बहुत ही अच्छी कविता थी, इसको पढ़ के इसको सुन के मज़ा आ गया। तो ऑप्शन नंबर सी देखा जाए तो बिल्कुल सही आंसर है, पॉजिटिव आंसर है क्वेश्चन नंबर 11 का। ऑप्शन नंबर डी लिखा है कवि और कविता के बारे में अधिक है। क्या कोई काव्य जो होता है वो कवि और कविता के बारे में अधिक हो जाता है? तो हम ऐसा भी नहीं कह सकते। ऑप्शन नंबर डी आपका कट जाएगा यहाँ पर। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर सी किया है उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 11 के लिए। क्वेश्चन नंबर 12 सभी लोग पढ़िए, थोड़ा सा बड़ा है लेकिन क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है, शानदार है, लाजवाब है और क्वेश्चन इसी प्रकार से आपके एग्जाम में बनते हैं क्योंकि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में इस बार भी आपको देखने को मिलने वाले हैं। क्वेश्चन लिखा है कि एक भाषा शिक्षक, क्वेश्चन नंबर 12 क्या लिखा है कि एक भाषा शिक्षक विद्यार्थियों के आकलन के दौरान विद्यार्थियों के बारे में जानकारी संकलित करता है या फिर करती है। कहने का मतलब है कि कोई भाषा के शिक्षक है या फिर कोई शिक्षिका है जो कि विद्यार्थियों के आकलन के दौरान विद्यार्थियों के बारे में जानकारी को संकलित कर रहा है। तो आपको यह बताना है कि ऑप्शन नंबर ए तकनीकी शब्दावली तथा भाषा द्वारा विद्यार्थियों को प्रतिपुष्टि देने के लिए। दूसरा ऑप्शन आपका लिखा है कि शैक्षणिक एवं सह शैक्षणिक पहलुओं से जुड़े विविध उपकरणों एवं प्राविधियों का उपयोग करना। ऑप्शन नंबर सी लिखा है उनके निष्पादन के आधार पर उन्हें उत्कृष्ट, औसत एवं कमजोर श्रेणी में वर्गीकृत करने के लिए। ऑप्शन नंबर डी लिखा है भाषा की कक्षा में अधिक से अधिक शिक्षक सहायक सामग्री के उपयोग के उद्देश्य के लिए। तो सभी लोग आंसर करिए एक बार क्वेश्चन नंबर 12, एक भाषा शिक्षक विद्यार्थियों के आकलन के दौरान विद्यार्थियों के बारे में जानकारी संकलित करता है या फिर करती है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? फटाफट आंसर करिए एक बार सभी लोग। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर रहने वाला है वह रहने वाला है ऑप्शन नंबर बी। क्या होने वाला है? शैक्षणिक एवं सह शैक्षणिक पहलुओं से जुड़े विविध उपकरणों एवं प्राविधियों का उपयोग करना। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर बी किया था क्वेश्चन नंबर 12 का, उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 12 के लिए option number B. Question number 13 सभी लोग पढ़िए, समझिए और आंसर कीजिए। लिखा है पाठ्यक्रम के दौरान शिक्षार्थी की कठिनाइयों, उनके ज्ञान में रिक्तता एवं कौशलों में कमियों को ज्ञात करने के लिए एक परीक्षण विकसित किया गया है, उसे कहते हैं उपलब्धि परीक्षण, प्रवीणता परीक्षण, श्रेणी परीक्षण, निदानात्मक परीक्षण। कोई विद्यार्थी है जो कि पढ़ने के दौरान क्या कर रहा है, कठिनाई को महसूस कर रहा है, तो आपको क्या करना है उसके साथ में आपको ये बताना है। सभी लोग आंसर करिए क्वेश्चन नंबर 13 का। ये क्वेश्चन हर बार आपके एग्जाम में बनता है, चाहे आपका हिंदी पेडागोजी हो चाहे आपकी इंग्लिश पेडागोजी हो, इस प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे दोनों ही में। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। पाठ्यक्रम के दौरान विद्यार्थी यानी कि शिक्षार्थी की कठिनाइयों, उनके ज्ञान में रिक्तता तथा कौशलों में कमियों को ज्ञात करने के लिए एक परीक्षण विकसित किया गया है, उसे कहते हैं निदानात्मक परीक्षण। ऑप्शन नंबर डी जिन लोगों ने कर लिया है उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 13 के लिए। उम्मीद है सभी लोगों ने सही आंसर कर लिया होगा। क्लास अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करना है और चैनल से नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि इसी प्रकार की क्लासें आप लोगों के लिए हम छोटी छोटी लाते रहेंगे और आपका बहुत बड़ा बेनिफिट यहाँ से होने वाला है। क्वेश्चन यहीं फिर से आपको देखने को मिलने वाले हैं सारे के सारे आपके एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर 14 एक बार पढ़िए और आंसर कीजिए। लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पोर्टफोलियो आकलन के बारे में सही नहीं है। क्या पूछा है? सही नहीं है। आपको पोर्टफोलियो के बारे में गलत कथन निकालना है, सही को छोड़ देना है। तो चलिए सभी लोग पढ़िए और आंसर कीजिए क्वेश्चन नंबर 14 का, जो कि पोर्टफोलियो के बारे में क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन जरूर बनता है आपके एग्जाम में। तो आंसर करिए फटाफट सभी लोग। पोर्टफोलियो आकलन विद्यार्थियों के अधिगम के प्रमाण प्रदान करता है। तो बिल्कुल सही बात है, जो पोर्टफोलियो होता है विद्यार्थियों के अधिगम यानी कि जो उसने क्या पढ़ा है, क्या लिखा है, कैसा विद्यार्थी है, उसके प्रमाण को प्रदान करता है। तो ये बिल्कुल सही है, लेकिन हमको गलत निकालना है तो आपका ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा। यहाँ पर बी देखते हैं, लिखा है यह विद्यार्थियों को अधिक स्वतंत्र बनाने में सहायता प्रदान करता है। बिल्कुल ये भी सही है, ये भी नहीं होने वाला है। ऑप्शन नंबर सी लिखा है यह विद्यार्थियों के चिंतन को पोषित करता है तथा अपने अधिगम की स्वयं निगरानी करने में सहायता करता है। ये भी बात सही है। जब किसी विद्यार्थी को पता रहता है कि हमारा जो है मैथ कमज़ोर है, इंग्लिश कमज़ोर है, तो विद्यार्थी स्वयं क्या करता है, उस सब्जेक्ट के ऊपर फोकस करता है, उसको मजबूत बनाने के लिए अपने कार्य करता है और अच्छे तरीके से पढ़ाई शुरू कर देता है, यानी कि स्वयं चिंतन वो शुरू कर देता है। तो ऑप्शन नंबर सी भी आपका पॉजिटिव है। जबकि ऑप्शन नंबर डी भी देखते हैं, लिखा है पोर्टफोलियो आकलन विद्यार्थियों के अधिगम का एक बार में किया जाने वाला आकलन है। तो एक बार में आकलन नहीं किया जाता है, यह आकलन हर परीक्षा में, हर खेल कूद के बाद में किया जाता है, इसीलिए ऑप्शन नंबर डी आपका गलत है। और जो गलत है वही सही है, क्योंकि यहाँ पे पूछा गया है कि पोर्टफोलियो आकलन के बारे में कौन सा सही नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर डी कर लिया है क्वेश्चन नंबर 14 के लिए, उनका सबका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। आज की क्लास का अंतिम क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15। सभी लोग पढ़ेंगे और आंसर करेंगे एक बार इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा। लिखा है कि व्याकरण की कक्षा में हमें पहले, सभी लोग आंसर करिए कि व्याकरण की अगर आपकी क्लास चल रही है तो आपको सबसे पहले क्या करना चाहिए। पहला ऑप्शन लिखा है कि व्याकरणिक रूप कैसे बनते हैं, इनकी व्याख्या करनी चाहिए। दूसरा ऑप्शन आपका लिखा है सामान्य चर्चा के द्वारा व्याकरण के रूप प्रस्तुत करने चाहिए। तीसरा ऑप्शन लिखा है कि अनियमित रूपों की व्याख्या करनी चाहिए यदि कोई हो तो। और जबकि चौथा ऑप्शन आपका लिखा है उसके सामाजिक कार्यों का वर्णन करना चाहिए। तो व्याकरण की कक्षा में हमें सबसे पहले क्या करना है, सभी लोग आंसर करिए बहुत ही आराम से। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, उम्मीद है सभी लोग का बिल्कुल सही आंसर जाने वाला है ये।
जब भी आप व्याकरण की कक्षा में जाएंगे तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें करना है एक सामान्य चर्चा विद्यार्थियों के साथ में, जिससे विद्यार्थियों का मन लग जाए हमारी क्लास में और वो हमारी बात को अच्छी तरीके से सुनने और समझने लग जाएं। और उसी चर्चा के दौरान हमें क्या करना है, व्याकरण के रूप प्रस्तुत करते हुए चलना है कि जो हम अभी बात कर रहे थे उसमें एक राम आया था, एक सीता आई थी, एक गीता आई थी, एक मोहन आया था, ये सब क्या है, सब संज्ञा है। तो इसी प्रकार से आपको एक सामान्य वार्तालाप के द्वारा व्याकरणों को प्रस्तुत करना है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। यहाँ पर जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर बी किया था क्वेश्चन नंबर 15 के लिए, उन सभी लोगों का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद है कि आपके 15 में से कम से कम 13 से 12 क्वेश्चन बिल्कुल सही निकले होंगे। और जिन लोगों के क्वेश्चन सही निकले हैं या फिर नहीं निकले हैं, सभी को कमेंट करना है कि आपके कितने क्वेश्चन सही निकले हैं और आपको कौन सा क्वेश्चन इनमें से सबसे अच्छा लगा और कौन सा क्वेश्चन सबसे डिफिकल्ट लगा। जिन लोगों को पीडीएफ चाहिए उन लोगों को हमारा Masters adda learning app download करना है। ये देखिए, इसको आप लोग डाउनलोड कीजिए और यहाँ पर आपको प्रीवियस ईयर के जितने भी पेपर लगाने हैं, क्योंकि बिना प्रीवियस ईयर पेपर लगाए आपको CTET में सफलता का मिलना एक तरीके से देखा जाए तो बहुत ही कठिन कार्य माना जाता है। साथ साथ में आपको एनसीईआरटी बुक अगर आपको पढ़नी है क्लास 5 से लेकर के क्लास 8 तक की, वो भी आपको इसी ऐप के ऊपर मिलने वाली है, कहीं पर भी भटकने की ज़रूरत नहीं है। साथ साथ में पीडीएफ जो भी कोई हमारी क्लासें चलती हैं उनकी पीडीएफ भी आपको मिलेगी और आपको अगर पेड नोट्स बाय करने हैं तो भी आपको यहीं से मिलने वाले हैं, जो आपको मात्र 100 रुपये में मिलेंगे। तो चलिए मिलेंगे आपको अगली क्लास में। जब तक आप लोग पढ़ते रहिएगा, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद, बाय बाय।